Hello friends, welcome to my YouTube channel cooking with Angel में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सभी के लिए एक क्विक डेजर्ट की रेसिपी लाई हूँ, जो है nariyal k ladoo, coconut ladoo recipe. इसे बनाने के लिए हमें बहुत कम इंग्रेडिएंट्स चाहिए। ये fresh coconut है, इसके ऊपर के ब्राउन पार्ट को मैंने छिल के अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। एक कप दूध, half cup of milk powder, थोड़े से बादाम गार्निशिंग के लिए, घी और elaichi powder और चीनी। इसके बाद हम गैस के ऊपर कढ़ाई रखेंगे और गैस को ऑन करेंगे। इसे हाई फ्लेम पे हम अच्छे से हीट होने देंगे पहले अपनी कढ़ाई को। यहाँ पे अब हमारी कढ़ाई अच्छे से हीट हो चुकी है, तो हम अपने फ्लेम को करेंगे लो टू मीडियम और इसमें ghee वन table spoon add करेंगे। यहाँ पे हमारी घी मेल्ट होना स्टार्ट हो चुका है और इसे अच्छे से हमें मेल्ट होने देना है। हमारा फ्लेम मीडियम टू लो रहेगा। कढ़ाई हीट होने के बाद जैसे ही हम घी डालेंगे तो हमारा जो फ्लेम है मीडियम टू लो हो जाएगा। यहाँ पे हमारी घी अच्छे से मेल्ट हो चुकी है। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन कप ऑफ milk. मैंने यहाँ पे काउ मिल्क यूज़ किया है, आप कोई भी मिल्क यूज़ कर सकते हैं। मिल्क ऐड करने के बाद यहाँ पे मैं half cup of eveready के milk powder use कर रही हूँ। आप चाहे तो amul या कोई भी milk powder यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे eveready का milk powder यूज़ किया है half cup. उसके बाद हम अच्छे से दोनों को स्टर करके मिक्स कर देंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे elaichi powder. आप चाहे तो इलायची को क्रश करके भी डाल सकते हैं और ये elaichi powder आपको कोई भी लोकल शॉप या amazon पे अवेलेबल होगा, मिल जाएगा। तो आप चाहे तो elaichi powder भी डाल सकते हैं वन teaspoon, या फिर आप दो तीन इलायची को क्रश करके भी यूज़ कर सकते हैं। इलायची डालने के बाद मैं यहाँ पे one table spoon sugar add कर रही हूँ। मैंने यहाँ पे कम शुगर का इस्तेमाल किया है क्योंकि milk powder में ऑलरेडी शुगर होता है, तो जिन्हें ज़्यादा मीठा पसंद है वो शुगर कम ज़्यादा अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। उसके बाद मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया, स्टर कर दिया। उसके बाद हमारे जो मिल्क है एक उबाल आ जाए, उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे grated coconut.
आप सभी देख रहे हैं कि यहाँ उबाल आ चुका है। अब मैं अपना फ्रेश grated coconut ऐड करूँगी। गाइज़ यहाँ पे आप कोकोनट का जो बुरादा होता है वो भी आप यूज़ कर सकते हैं, dry coco desic dry desiccated coconut. But यहाँ पे मैंने fresh coconut यूज़ किया है ताकि जो इसका फ्लेवर हो वह बहुत अच्छा है और मुझे fresh coconut ही बहुत अच्छा लगता है। उसके बाद अच्छे से हम इसे मिक्स कर देंगे और इसे मीडियम टू लो फ्लेम पे जब तक इसकी कंसिस्टेंसी थिक ना हो जाए तब तक हम इसे पकाएंगे मीडियम टू लो फ्लेम में। गाइज आप देख रहे हैं यहाँ पे जो हमारी कंसिस्टेंसी है वो थिक हो चुकी है। ये थिक होने में गाइज ज़्यादा टाइम नहीं, ओनली टू मिनट्स का टाइम लगता है। सो ये मिल्क सोक करने में कोकोनट को ओनली टू मिनट्स। आप सब देख रहे हैं कि इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो थिक हो चुकी है। तो अब मैं गैस के फ्लेम को करूँगी ऑफ और इसे एक प्लेट में निकाल लूँगी। इसे एक प्लेट में निकालने के बाद हमें थोड़ा इसे कूल डाउन करना है। हमें इसे पूरा ठंडा भी नहीं करना है, नहीं तो उसके बाद ये कोकोनट की लड्डू बन नहीं पाएगी। इसीलिए जब ये हल्का थोड़ा सा गुनगुना टाइप रहे तो आप इसे बनाएं। मैंने अपने हाथों में घी अप्लाई करने के बाद थोड़ा थोड़ा बैटर लेके लड्डू बनाना स्टार्ट कर दिया है। गाइस आप देख रहे हैं कि हमारा लड्डू कितना अच्छा बना है और मेरे सारे लड्डू बन चुके हैं। अब मैं इसे आलमंड्स के साथ इसे गार्निशिंग करूंगी। आप चाहे तो काजू या किसी भी ड्राई फ्रूट्स के साथ गार्निशिंग कर सकते हैं। मैं यहाँ बादाम के साथ गार्निशिंग कर रही हूँ। गाइस ये बहुत ही टेस्टी और टेंडर coconut ladu था, बहुत ही यमी और बहुत ही क्विक बनने वाली रेसिपी है। आप इसे प्लीज़ ट्राई करें घर पे और इसके सारे इंग्रेडिएंट्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो please like share and subscribe कीजिएगा। Thank you.